अस्सलामुअलैकुम, हेलो एवरीवन। आज हम बनाने जा रहे हैं chicken cheese boti, जो खाने में बहुत ही टेस्टी और बनाने में बहुत आसान है, जिसके लिए मैंने ली हूँ 300 ग्राम चिकन। White vinegar में मैं इसे तीन से चार मिनट के लिए मैरिनेट करके रख दूँगी। पहले हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि चिकन जो है वो अच्छे से गल जाए। बिल्कुल अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे। फिर इसके बाद हम दही लेंगे वन कप, इसे हम अच्छे से फेंट लेंगे। फिर हम इसे एक मिक्सिंग बोल में डाल देंगे दही को। इसके बाद हम garam masala powder half teaspoon, काली मिर्चों का powder one teaspoon, three G paste हम लेंगे टू टू टीस्पून। फिर हम लेंगे धनिया powder one teaspoon, salt one teaspoon, लाल मिर्चों का पाउडर टू टीस्पून और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बिल्कुल अच्छे से हमें इसे मिक्स करना है। इसे हम अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें चिकन ऐड कर देंगे, जो कि हमने मैरिनेट करके रखा है white vinegar में। अब हम इसमें चिकन डाल देंगे और इसे भी हम मैरिनेट करके रख देंगे हाफ एन आवर के लिए। हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हम इसे हाफ एन आवर रखेंगे, इससे वो चिकन हमारी अच्छे से गल जाएंगी। अब हम बना लेंगे white sauce. हम बर्तन में थोड़ा तेल डाल देंगे, वन table स्पून जितना तेल डाल देंगे इसमें। मीडियम फ्लेम रखेंगे। जब तेल हो जाएगा ठीक थोड़ा गर्म, तो अब हम इसमें मैदा मिला देंगे, ऑल पर्पस फ्लावर। फिर इसमें हम जब दूध मिला देंगे थोड़ा, वन कप milk है हमें, लेकिन इसे थोड़ा थोड़ा करके मिलाना है ताकि लम्स ना आ जाए इसमें।
इस तरह से हमें करना है इसे। इसके बाद हम इसमें चीज़ ऐड कर देंगे। 1 कप चीज़ है, मेरा प्रोसेस चीज़ है। थोड़ी सी हम इससे रोक लेंगे, बाकी सारी इसमें हम ऐड कर देंगे। इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमें कंटिन्यूसली हमें स्पैचुला चलाना है ताकि इसमें लम्स ना रहे। फिर इसके बाद हम इसमें काली मिर्चों का पाउडर डाल देंगे। 1 टीस्पून है ये। इसे भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ज़्यादा हमें इसे गाढ़ा नहीं करना है। <clears throat> जब ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा, हम अलग सा एक फ्राई पैन लेंगे। इसे हम हल्के से ऑयल से ग्रीस करके हम इसमें मैरिनेटेड चिकन जो है वो हम थोड़ी थोड़ी करके इसमें डाल देंगे। सारी चिकन हमें डाल देनी है। अब हम चिकन को थोड़ी देर बस सॉफ्ट होने के लिए रख देंगे। कुछ ही सेकंड्स में ये हो जाती है। फिर इसके बाद हम अलग बर्तन में से निकाल लेंगे और जो हमने सॉस बनाई है वो हम अब इस पर डाल देंगे। चूल्हा बंद है अभी। इस तरह से हम जो white sauce हमने बनाई है सारी बोटी पे हम स्प्रेड करते जाएंगे। बिल्कुल अच्छे से हमें सॉस लगा देना है। आप देख सकते हैं कितनी अच्छे से ये सॉस लग रही है चिकन पर।
बस इस तरह से हमें करना है। इसके बाद हम जो चीज़ रोकी थी वो हम इसके ऊपर थोड़ी थोड़ी करके डाल देंगे। इससे भी अच्छा टेस्ट आता है, चिकन और ज़्यादा यमी लगती है खाने में। इस तरह से हमें सारी चीज़ जो हमने बचा कर रखी थी उसे स्प्रेड करनी है। फिर इसके बाद में हम थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे इसके ऊपर गार्निशिंग के लिए, आप देख सकते हैं। फिर इसके बाद हम चिली फ्लेक्स डाल देंगे। बस थोड़ी थोड़ी डालना है। इसके बाद हम इसे तीन मिनट के लिए कवर कर देंगे, बहुत ही स्लो आंच पे, स्लो फ्लेम पर। इसके बाद आप देख सकते हैं ये पककर तैयार हो चुकी है। अब हम इसे सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं ये इस तरह से होती है। ये बहुत ही टेस्टी होती है, आप ज़रूर ट्राई कीजिए। And thanks for watching.